दोस्तों recently यहां पर वाइफाई कॉलिंग के जो सर्विस है एर टेल एंजियो दोनों नहीं आप पर एनुबल कर दी थी तो यहां पर मैंने सूचा चलो एक वीडियो बना देते हैं कि आप कैसे यहां पर वाइफाई कॉलिंग के सर्विस को यूज कर सकते हो अपने असस के जनफोन, मेक्सपोर M1 और मेक्सपोर M2 स्मार्टफोन के अंदर तो यहां पर अगर आप भी वाइफाई कॉलिंग के सर्विस को यहां पर टेस्स करना चाते हो अपने असस दिवाइस के अंदर तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा दोस्तों सबसे पहले अगर आपको यहां पर वाइफाई कॉलिंग के फीचर को यूज़ करना है किसी भी स्टॉक एंडरोड वाले फोन के अंदर यहां पर अगर आपको वाइफाई कॉलिंग को यूज़ करना है असस के मेक्सपोर M1 के अंदर यहां पर आपको क्या करना है कि simply play store के अंदर जाके जो है जो गूगल का phone डायल एप है simply आपको सबसे पहले इसको up-to-date करना है अगर इसका कोई भी update यहाँ पर आया हो तो आप simply इसके update को जो है install कर लीजेगा यहाँ पर इस button पर tap करके मैंने इसका जो update था वो last जो भी था मैंने उसे install कर ली है जैसे ही आप यह step perform करोगे उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करने कि simply आपको अपने settings में जाना है अगर आपको कोई भी system update आया हो तो simply आपको उसको भी यहाँ पर install कर लेना है इसके बाद आपको एक और step यहाँ पर perform करने simply जाना है अपने Google के phone dealer app में यहाँ पर आपको जाना है simply settings के अंदर settings के बाद आपको यहाँ पर open करना है calling and accounts को जैसे ही आप यहाँ पर इसे open करोगे तो उसके बाद यहाँ पर आपको अपना sim card select करना है जिसमें भी आपको यहाँ पर Wi-Fi calling के feature को यहाँ पर use करना है जैसे कि यहाँ पर मैं जो है यहाँ पर अब आपको Jio में जो है Wi-Fi calling को enable करके दिखाने वाला हूँ अब ही के लिए सिर्फ Jio और Airtail के अंदर जो है Wi-Fi calling की service को enable किया गया है तो अगर आपके बस इन दोनों में से कोई भी sim card है तो आप जरूर से Wi-Fi calling की service को use कर सकते हो यहाँ पर मैं select करूँगा simply अपना first sim card यहाँ पर जैसे आप इस पर tap करोगे तो यहाँ पर अंदर आपको option दिखने हो मिल जाएगा Wi-Fi calling का आपको simply इस पर tap करना है यहाँ पर आपको क्या होगा कि simply इस पर टोगल को एक बार off करना है और फिर से on कर लेना है जैसे आप इस तरह से करोगे उसके बाद यहाँ पर आपको simply एक बार अपने device को यहाँ पर restart करना होगा तो चलिए मैं अपने device को एक बार restart कर देता हूँ तो दोस्तों आप देख सकते हो भाई मेरा जो डिवाईस है मैंने उसे रीस्टार्ट कर दिया है जैसे आप उसे रीस्टार्ट करोगे तो भाई यहाँ पर ऊपर आपको ऐसा वाला जो है एक सिंबल दिखायागा सिंप्ली आपके वोल्टी साइंग के जगह पर तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ इस तरह से जो है सिंबल दिखाएगा उपर से तो आप समझ जाना कि वाई-फाई कॉलिंग जो है एनेबल हो चुका है यहाँ पर चली मैं आपको एक कॉल भी जो है लगा के दिखा देता हूँ तो दोस्तों आप देख सकते हो भाई कॉल जो है कनेक्ट हो चुका है यहाँ पर टाइमर जो है स्टार्ट हो चुका है और यह जो वाई-फाई कॉलिंग कर रही है हमारे डिवाइस में लेकिन एक च कुछ प्रॉब्लम है मुझे लगता है कि शायद हमारा जो यह सारा बग है वाई-फाई कॉलिंग का अगले अपडेट में फिक्स हो जाए लेकिन कभी-कभी वाई-फाई कॉलिंग जो है आटोमेटिकली डिसेबल हो जाता है और मैंने भी इस वीडियो को तीसरी बार आटा था कि वाई-फाई कॉलिंग कभी-कभी ओफ हो जाती है तो अगर आपको यहां पर भाई फिरसे वाई-फाई कॉलिंग को यूज करना हो तो आपको पता है कैसे अनेबल करना है स्टेप साफ फिरसे फॉलो कर सकते हो और इस तरह से आप एनेबल कर सकते हो वाई- मेरा नाम है Amit Kukreja, आप देखने हैं The Android Rush YouTube Channel, मिलता हूँ आप से अगले वीडियो के अंदर आप से अगले वीडियो के अगले वीडियो के अगले वीडियो के अंदर